नमस्कार, स्वागत है आपका मिनाक्षी इस किचन में आज मैं शेक कर रही हूँ दो तरीके की कचालू की रेसिपी एक हम बनाएंगे कचालू की सब्जी और एक हम बनाएंगे कचालू की चाट तो मैंने आपर इस तरीके से ले लिया है यह कचालू, यह बड़े साइस का है, और यह देकिये जोटे साइस का इसको अरबी भी बोलते हैं, अरबी बोले या फेर कचालू भी इसे आप बोल सकते हैं दोनों को ही मैंने अच्छे से धोलिया है अब मैं इसे बॉयल कर लूँगी तो मैं इसे कुकर में डाल दूँगी बॉयल करने के लिए इसको बॉयल करने से पहले इसको अच्छे से आप धोलें क्योंकि इसके ओपर काफी मिट्टी होती है दोने से वो हट जाएगी अब इसे ह में डाल देंगे बॉइल करने के लिए पानी आपको इतना लेना है जैसे सारे अच्छे से ये डिप हो जाए पानी में अब इसे में डखता लगा कर एक सी दो विस्टी लाने तक बॉइल कर लेंगे जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए तो ये देखिए ये अर्भी यानि कचालू, मैंने बॉयल कर लिये हैं, बॉयल करने के बाद मैंने इसको ठंडा कर लिया, अब मैं इसे छील लूँगे इस तरीके से, बॉयल करने के बाद ही बहुत ही इजीली पील हो जाते हैं, तो सारे ही इस तरीके से मैंने छील लिये हैं छीलने के बाद इसको हम दोनों हाथों में ले लेंगे इस तरीके से और इसको दबा कर इस तरीके से टिक्की की तरह बना लेंगे सारे ही मैं इस तरीके से इसको प्रेस कर लूँगी तो यह देखिये सारे कचालो मैंने दबाकर तयार कर लिया है अब इसे हमें shallow fry करना है तो पैन में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा ओयल मीडियम हीट पे इसे हम fry कर लेंगे ताकि अंदर से भी अच्छे से यह पक चाहिए इसे अच्छे से हमें क्रिस्प होने तक फ्राइ कर लेना है चाहे तो इसे आप फ्राइ भी कर सकते हैं जैसे कि मैं इसे शैलो फ्राइ कर रही हूँ आप चाहे तो इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं जब आपको लगे ये एक तरफ से हलका सा फ्राइ हो गया है तब ही इसे आप पल्टें जैसे कि ये देखे हलका से ये fry हो गया जब तक ये fry हो रहे हैं तब तक मैं इसके लिए बना लेती हूँ एक मसाला जादा मसाले इसमें डलते नहीं है फिर भी खाने में ये बहुत ही टेस्टी बनती है ट्राइ जरूर करें मैंने बोल में डाल दिया है टेस्ट के कॉर्डिंग नमक आदा चमच ले लेंगे हल्दी पाउडर मैंने आपर 200 ग्राम अर्भी ली है इसके साब से ये मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ आदा चमच लाल मिश पाउडर एक चमच एट करेंगे धनिया पाउडर आदा चमच साइड में रख देंगे अर्भी को चेक कर रही है तो यह देखे अर्भी विमारी हो गई अच्छे से सबस्राओ कर देंगे अब मैंने गैस को बिलकुल लो हीट पे कर दिया है मसाला डालने के बद इसको हलके हाथ से हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये तोटना जाए अब इस अर्भी को सबजी को आप चाहे तो सर्फ कीजिए चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर परांठे के साथ खाने में ये बहुत ही टेस्टी बनती है ट्राय जरूर करें तो इस तरीके से ये एक तरीके की सिंदी रेसिपी हमारी बनकर तयार हो गई जिसे सिंदी में बोलते हैं अर्भी टुक, इस तरीके से आलू टुक भी बनाया जाते हैं, वो भी खाने में बहुत ही tasty बनते हैं अर्भी के सबजी हमारी बनकर तयार हो गई से मैं serve कर लेती हूँ अच्छे से crisp होने के वादे से आप मसाला डालेंगे तो यह और भी खाने में tasty लगेगी तो तयार है हमारी यह अर्भी टुक अगली recipe बनाने के लिए मैंने बड़े size के कचालू ले लिए अब मैं इसको छील लूँगी इसे आप चाहें तो knife की help से या फिर हातों से कैसे बीज या पील कर सकते हैं यह भी easily छील जाते हैं तो मैंसे हातों से यह पील कर रही हूँ तो कचालू को मैंने छील लिया अब इसे हम छोटे pieces में cut कर लेंगे कचालू के चायट भी बनती है क कचालू को इस तरीके से दही बले के ओपर भी डाला जाता है तो दही बले का टेस्ट भी और बढ़ जाता है इस तरीके से मैं इसको पतले pieces में cut कर रही हूँ कचालू को cut करने के बाद इसमें add कर देंगे टेस्ट के कॉर्डिंग नमक थोड़ा से add करेंगे इसमें काला नम कचालू को खाने से कई बारे गले में खुझली हो जाती है तो खटास इसमें एड़ करना बहुत ही जरूरी है अब इसमें एड़ कर देंगे धनिया मैंने धनिया को बारिक बारिक कट करके इसमें एड़ कर दिया अब लास्ट में मैं इसमें एड़ करूंगी नीबुकारस जैसे के हम इसकी चार्ट बना रहे हैं तो चार्ट थीकी और चटपटी ही अच्छी लगती है और जैसे के हम कचालो की चार्ट बना रहे हैं तो इसमें खटास एड़ करना और भी जरूरी है तो मैंने इसमें एड़ कर दिया आदे नीबू का रस फिर से इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ये कचालू के चाट खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आपको कचालू से कोई अलर्जी नहीं है तो इस आप ट्राए ज़रूर करें बिना ओइल के इस चाट को हमने बनाया है और खाने में बहुत ही बड़ी और बहुत ही टेस्टी लगती है चाहिचिस आप कम कॉन्टिटी में भी बना कर खा सकते हैं चाहिचिस को बिल्कुल सिंपल मसालों के साथ भी बना सकते हैं जैसे की काला नमक, काली मिर्च और नीबू का रस इस तरीके से एक हो गई रेसीपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए मिलते हैं एकली वीडियो में तब तक के लिए बाई